स्वागत है आप सभी का। आप लोग देख रहे हैं Buddha's Teaching channel और हम यहाँ महाकारुणिक तथागत बुद्ध और उनके शिक्षाओं के विषय में चर्चा करते हैं। ये जीवन बहुत ही दुर्लभ है। ये दुर्लभ जीवन को हमें अच्छे से सदुपयोग करना है, अच्छे से इसको यूटिलाइज करना है। हाँ, ये धर्म को ऐसे, ये जीवन को ऐसे वैसे खत्म नहीं करना। ये तथागत बुद्ध कहते हैं ये मानव जीवन सुगति में है। सुगति बोले तो अच्छे जगह पे। यहाँ से जो नरक, प्रेत, तिर्यक, असुर आता है वो सब दुर्गति में है, तो हम तो सुगति में है। इसके बावजूद भी जन्म से लेके मृत्यु पर्यंत तक कितना कितना दुख, कष्ट, संताप, शोक, ए इतना इतना इतना। और ऐसे में अगर कोई हाँ मजाक मजाक में है ये करके क्या होगा करके गलत काम करके, अकुशल करके, पाप करके आगे बढ़ते और वो दुर्गति में पतन होते हैं, तो एक बार दुर्गति में पतन हो गया तो फिर से ऊपर आना बहुत ही मुश्किल है। तथागत बुद्ध उदाहरण देते, दलदल में फंसे पत्थर की तरह। एक बार दलदल में फंस गया वो पत्थर अपने आप ऊपर नहीं आ सकता, वो निरंतर नीचे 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 ही जाएगा। एक बार मनुष्य जीवन से पतन हो गया, उसको पुण्य करना, धर्म करना असंभव जैसा ही है। और पाप करते करते पाप करते करते नीचे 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 ही जाएगा ना। तथागत बुद्ध एक उदाहरण देते हैं, विशाल समुद्र में एक बांस की छड़ी है और उसमें एक छोटा सा छेद है, और वही विशाल समुद्र के नीचे एक अंधे कछुए रहता है जो सौ साल में एक बार अपना सर सतह में निकालता है, मतलब पानी के ऊपर अपना सर निकालता है। अभी अंधे कछुए विशाल समुद्र में कहीं भी रहता है और वो बांस की छड़ी भी वो तरंग के साथ, हवा के साथ कहाँ कहाँ रहता है। तो सौ साल में एक बार अपना सर निकालने वाला वो अंधे कछुए वो बांस की छड़ी में जो छेद है उसमें अपना सर रख पाएंगे क्या? संभव ही नहीं। आंखें जिसके पास है उसके लिए भी संभव नहीं है, अंधे के लिए तो बहुत ही मुश्किल। तथागत बुद्ध कहते हैं अगर चीर काल तक वो अंधे कछुए नहीं मरा, चीर काल तक वो बांस की छड़ी हाँ खराब नहीं हुआ, तो वो समय जल्दी आएगा जब वो अंधे कछुए अपना सर वो बांस के छड़ी में रखेगा।
मगर एक बार मनुष्य जीवन से पतन हो गया तो फिर से मनुष्य जीवन में आना, सुगति में आना, उससे कईयन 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 गुना मुश्किल है। इसलिए इतना दुर्लभ जीवन मिला है, ये दुर्लभ जीवन को ऐसे वैसे खत्म नहीं करना चाहिए। हाँ, बहुत ही अच्छा माहौल बना के, पुण्य करने का माहौल बना के हमें पुण्य करते रहना चाहिए, कुशल कर्म संचय करते रहना चाहिए। चाहे दान देना हो, चाहे शील पालन करना हो, चाहे ध्यान भावना करना हो, या जितना भी धम्म देशना सुनना हो, धम्म की चर्चा करना हो, माननीय व्यक्ति की सम्मान करना हो, आ, सेवा करना हो, कैसे भी वो सब करते करते आगे बढ़ना चाहिए। ये महाकारुणिक तथागत बुद्ध के उपदेश है।
Sadhu, sadhu, sadhu.
बुद्धं नमामि, बुद्ध को नमन करता हूँ। धम्मं नमामि, धम्म को नमन करता हूँ। संघं नमामि, संघ को नमन करता हूँ।